इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत जो अमलता के लक्षणों जैसे की नाराजगी, पेट दर्ग या जलन से राहत देता है। ये एसिट को भी बैसर करता है और पेट की परेशानी को कम करने के लिए गैस के आसान मार्क को बढ़ावा देता है। यदि आप बहुत जल्दी इलाज बंद कर देते हैं तो आपके लक्षण वापस आ सकते हैं और आपकी स्थिती और खराब हो सकती है। अपनी स्वास्थि सेवा टीम को अन्य सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं क्योंकि कुछ इस दवा से प्रभावित हो हो जाती हैं। अपने चिकित्सक से सीधे संपर्क करें यदि आप इन में से किसी भी दुश प्रभाव के बारे में चिंतित हैं। यह दवा चक कर आना और नींद का कारण हो सकती है। इसलिए जब तक आप यह नहीं जानते कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है। जाफी, मसालेदार भोजन या चॉकलिट से परहेज करना आपको बहतर परिनाम प्राप्त करने में मदद कर सकता है। इससे पहले कि आप इस दवा को लेना शुरू करें। अपने चिकित्सक को सूचित करना महत्वपून है कि क्या आप गुर्दे या जिगर की बीमारी से पीडित हैं। यदि आप गर्भवती हैं, गर्भावस्था की योजना बना रही हैं या स्तनपान करा रही हैं तो आपको अपने डॉक्टर को भी बताना चाहिए। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो